अपने फोन में WhatsApp contact number को कैसे sync कर सकते हैं बहुत लोगों को नहीं पता होता है कि कैसे sync करेंगे जो आपके पास जो contact number save किया वो आपको Google पे save हो जाएगा sync हो जाएगा WhatsApp account पे तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे करेंगे तो आगे बरने से पहले शन्वे पहले बाना है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दिजेगा साथ में घंटी का option आए तो उसे भी क्लिक कर दिजेगा ये WhatsApp है इसी के बारे मैं बात करने वालाओं तो चलिए शुरू करते हैं और ये मेरे पास रियल में का फोन है अगर आपके पास कोई और फोन हो तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं उसके उपर भी वीडियो बना दूँगा तो सबसे पहले इस सिंक करने के लिए आपको सेटिंग में जाना होगा सेटिंग में जाने के बाद आपको इस टैप का इंटरफेस दिखेगा तो आपको उपर के तरफ जाना है उपर के तरफ जाने के बाद आपको यहाँ पे एक आप्शन दिखेगा यूसर अकाउंट इस पे क्लिक करना है यहाँ पे आपको WhatsApp पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको Contact दिखेगा Contacts तो आपको इस पे टिक होगा पहले से तो आपको सबसे पहले इसको Untick करना है उसके बाद इस पे दुबारा टिक करना है और उसके बाद यह जो गोल चकड़ी होता है इस पर आपको क्लिक कर देना है तो आप देखेंगे कि आपके ये इस तरीके से टीक होने के बाद यहाँ पर टू डॉट पर क्लिक कर रही है यहाँ पर सिंक नाओ पर क्लिक करना है डिमो पर क्लिक नहीं करना है स्टिंक नाओ पे क्लिक करना है और आपका अकाउंट स्टिंक होना सुरू हो जाएगा तो गाईस कैसा लगा वीडियो फ्रेस कमेट में चुरूर बताएगा